हुआ हुआ है हुआ है हलो दोस्तों मुस्तफाद हेल्पिंग एंड में आपका स्वागत है दोस्तों अगर आपने अभी तक बहुत चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटापट सब्सक्राइब करिए बेल आइकॉन प्रेस कर लिए जिससे आपको वीडियो रेगिलरली म इस ऐसेंबर को को अब देखने को अप्डेशन नहीं है रिखेंग को तक कोई बीबुटेशन नहीं है ठीक ऑद Déखो और श्रूंप्डेशन ऑसके बाद को अक्टोबशर लेकिंग नवेंबर तक कोई अब्डेशन नहीं है डिसेंबर 5 तक कोई भी अपडेशन नहीं है ठीक है दोस्तों उनको डायरेक्ट डिसेंबर में 5 डिसेंबर को मेडिकल रिक्वेस्ट आई ठीक है और अपडेट हुआ 9 डिसेंबर को तो मेरा कहने का मतलब यह है कि अब ऑक्टोबर की स्टार्ट हो गई है ठीक है तो जिसके ऑक्टोबर फाइल रखी है उनको टेंसल लेनी की ज़रूरत नहीं है उनका भी नंबर जरूर से आएगा ठीक है दोस्तों आपने इस डेवली पी पीपी आर का पार्ट वन नहीं देखा है जो सुभे रखा था आपने तो निचे डिस्क्रिप्शन बोक्स में उसकी लिंक रखिए एक बार जरूर से देख लेना फाइनली विद ब्लेसिंग अल्माइटी और गाइड़न सफ एवरीवन अल्हम्दलिल्ला रिवियू और पीपी आर 24 नॉवेंबर यानि के रिवियू पीपी आर के दिन ही स्टार्ट हुआ है और उसी दिन उनको पीपी आर भी आ गई है पासपार स्टैंपिंग ऑन 6 दिसेंबर फ्रॉम मुंबई वी एफस ऑफिस अब उन्होंने दी है सो डॉप की इंफरमेशन बैचलर्स विच एर एक्सपिरियंस मेरीड ऑन 22nd ऑक्तोबर 2021 डिलेशनशिप सिंस 2017 सी एवेलुएशन रिपोर्ट 3.2 CR अब ताइम लाइन देखते हैं एप्लाइड 18 ऑक्तोबर बाइमेट 23rd ऑक्तोबर medical affront updated 14th november waveform raise on 8th december to inform spouse got her visa and we wish to travel together okay very nice additional document request yannick ADR wedding certificate wedding photos and post wedding photos requested on 13th december submitted on same day by evening raise waveform again 15th december to inform spouse classes starting on 9th january and we wish to fly together and we have to make necessary arrangement PPR finally 19th december very nice बहुत ही intelligent काम किया इन्होंने के time time पर उन्होंने waveform raise किये दोस्तों अगर आपके भी PPR नहीं हा रहे है तो आप waveform raise कर सकते हो मगर बहुत waveform raise मत करना उससे negative impact भी पड़ता है ठीक है दोस्तों तो ऐसे एक दो waveform raise करने जो कोई negative impact नहीं पड़ेगा ठीक है मगर ऐसा ना करना कि अभी आपने फाइल रखे हुई है 10-30 बना दिन नहीं हुए ना waveform बना स्टार्ट कर दो ठीक है तो एक certain time के बाद waveform raise करना है ओके दोस्तों इनको विश्च करते हैं अभी congratulations and बढ़ते आगे हमारी नई PPR की तरफ सो next PPR है PPR for spouse and two kids file submission date है November 12 medical November 15 updated same day very nice Biometric November 17 updated December 18 यानि के one month बाद update हुआ है PPR December 19 Biometric update होने के एक दिन बाद उनका PPR आया है visa office है IRCC Riyadh Saudi since wife is a doctor in Saudi series number है W30764 fund देखते है उनका 9000 CAD wife account mine 15,000 CAD and total 1,05,000 CAD so congratulations next PPR है visa got stamped PPR in 25 days sorry for the late post SOWP approved after two study permit application rejection in 2021 application timeline file submission November 12 biometric updated November 14 from previous application review started November 20 medical updated November 22 upfront medical ghost update November 26 PPR December 7 passport submission December 12 passport stamping plus LOE December 16 so congratulations दोस्तों दोस्तों नेक्स्ट है एक rejection केस चलिए देखते हैं उसके क्या reason दिये है court rejection SWP reason देखते है eligibility for a work permit in this category only applies to the spouse or common law partner यानि के उनका first rejection reason है कि आपने जिस category में apply किया है उस category में सिर्फ spouse और common law partner ही apply कर सकते हैं इस लिए हम आपको reject करते हैं वह qualified NOC में job कर रहा है ठीक है इसलिए हम आपको reject करते हैं तो यह दो इनके कारण थे rejection के तो गाइस यह थी आज की कुछ PPR मिलते हैं नेक्स वीडियो में ऐसलिए नहीं PPR के साथ तब तक के लिए बाई बाई